गूड इवनिंग इस्टूडेंस यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में सग सात्वाहन संगर्ष के बारे में जानकरी प्राप्त करेंगे तो देखेगा इसे पहले वाले वीडियो में हमने सग कोन थे, सात्वाहन कोन थे, सुन कोन थे, मोरी कोन थे, कणवा कोन थे इन सब के बारे में जानकरी प्राप्त की थी तो आप हमारे यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सेर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि नए नोटिफिकेसन पढ़ सकें, तो चलिए पढ़ते हैं सक सात्वाहन संगर्स, सात्वाहन नरे सातकर्णी प्रथम की मर्त्यू के बाद सात्वाहनों का इधियास अंदकार पूर्ण हो गया, 17 इस्सा पूर्वा के लगभग से 106 इस्वी जो गोतियू पुतर सातकर्णी के उदे का काल था, ग पस्यमी तथा उत्री परदेसों पर सकों का अधिकार हो गया, यहीं से सक सात्वाहनों का संगर्स प्रारम हो गया था, पस्यमी भारत में सासन करने वाले पर्थम सक नरेस का नाम मेंबरस था, जिसका उलेक पेरिपल्स में मिलता है, पेरिपल्स का लेखक के अनुसार मेंब मेंबरस का राजे कोठिया वाड गुजरात तथा राजस्तान के कुछ भागों तक विश्त्रित था उसकी राजदानी मिननगर थी मिननगर थी पेरिपल्स में इस नगर की स्थिति का जो विवरण दिया गया है उससे ऐसा परतीत होता है कि यह नगर मनसोर अर्था दस्पूर था पेरिपल्स से पता चलता है कि इस समय सात्वाहनों का बंदरगा कल्यान मेंबरस के आकर्मनों के कारण ऐसुरुक्सित था तता यहां आने वाले युनानी माल वाहक जहांजों को रक्सकों के साथ क्या सम्बंध था यह पता नहीं है सक सात्वाहन संगर्स का वास्त्यों में से प्रारंबि होता है चहरात वन्स का पर्थम सासक भूमख था उसके सीके गुजरात काठियावाड के तट्ये परदेश माल लव तथा राजभुताना के अजवेर शेतर से प्राप्त हुए हैं सीकों की प्राप्ति स्थानों से इस बात का संकेत मिलता है कि उप्रिवत स्थान उसके राजे में सम्मिलित थे इसमें मालवा का उसने अपने समकालिन साथवा नरेश से जीता होगा नहपान इस वन्स का दूसरा राजा था सिकों के अतिरिक्त उसके बिलेग भी प्राप्त हुए हैं सिकों तता अभिलेकों के सम्मिली साक्स से असा निसकर्स निकलता है कि नहपान ने साथवानों के नेक परदेशों को जीत लिया था उसके सीक्य उत्तर में अजमेर से लेकर दक्सिन में महरास्टर तक मिले हैं तता अभिलेक जुनार जो पुना में नासिक तता काडले में प्राप्त हुए हैं ऐसा पर्तीत होता है कि नहपान के नेतरत्वे में सकों ने साथवानों को मालवा अप्रांत तथा महरास्तर से बाहर खदेड दिया और इन पर्देशों पर अधिकार कर लिया सकों को यह सपलता साथ करनी पर्थम के उत्रादिकारियों के काल में ही प्राप्ते हुई होगी इस समय साथ वहन लोग मैशूर के बेलारी जिल्ले में आकर बस गए संभवता है इस समय साथ वहनों ने सकों के दिन था भी शुविकार कर ली परन्तु सिग्र ही साथवानों की स्थिती में परिवर्तन हुआ तदा उन्हें गोत्मी पुतर साथ करने जो 106-130 इस्वी में था इसके बारे में पहले पढ़ चुके हैं जैसा एक योगे एम परतिबा साली सासक मिला नासिक परसस्ती से पता चलता है कि अपने राजय रोहन के 18 वर्स गोत्मी पुतर ने व्यापक सैनिक तैयारियों के साथ 6 रातों के राजय पर आकर्मन कर दिया यूद में नहपान तदा उसका दामाद रिशब दत मार डाले गए गोत्मी पुत्र ने अपरांत जो उत्री कोकन अनूप नर्मदा घाटी सुराष्टर कुकुर पस्चिमी राजपुताना आकर तता अवंधी पूर्वी पस्चिमी मालवा के परदेशों पर अधिकार कर लिया नासिक परसस्ती में उसे छह रातों का विनाज करने वाला तदा सक यवन और पहलों का उन्मूलन करने वाला तदा साथवाहन कुल की परतिष्टा को पूर्ने इस्ताफित करने वाला साथवाहन कुल यस पती थापन करस कहा गया है गोत्मी पुत्र की नहापान के विरुद इस विजे की पुष्टी नासिक जिल्डे के जोगल थंबी में मिले सिक्कों के धेर से भी हो जाती है यहाँ नहापान के अनेक चांदी के सिक्के ऐसे मिलते हैं जो गोत्मी पुत्र द्वारा पुनरंकित हैं ऐसा लगता है कि जोगल थंबी में छहरात नरेश नहपान का राज के कोसागार था गोथ में पुतर ने उसे प्राजित कर उसके कोसागार पर अधिकार कर लिया यह सकों के विरुद साथवानों की परतम है तो पुरू सपलता थी गोत्मी पुतर सातकर्णी के पुतर तथा उत्रा दीकारी वसिष्टी पुतर पुल्लू मावी के समय में साथवानों का संघर सकों के कादर्मक साखा से हुआ कादर्मक साखा का सेंस्तापग यस मोतिक का पुतर चस्टन था टोलमी के वीवरण से ग्यात होता है कि उसकी राजदानी उज्यनी जो उज्यन में थी इसे इसपस्ट होता है कि चस्टन ने साथवानों से उज्यनी पस्चमी मालवा को जीत लिया था क्योंकि गोत्मी पुतर साथकर्णी के समय में यह साथवाहन राजसामराजे में था चस्टन के कुछ सिकों पर चत्ते का चिन उतकिर्ण मिलता है चत्ते साथवाहनों के सिकों का एक परमुक चिन था इस आधार पर कुछ विद्वानों ने ऐसा निसकर्ष निकाला है कि चस्टन ने साथवाहनों के उत्री परदेसों को जहां चत्ते परकार के सिके परचलिथे जीत लिया था सात्वानों के विरूद कादर्मक सको को सरवातिक महत्वपुर्ण सपलता चस्टन के पोत्तर रुद्दरदामन जो 130 से 150 इस्वी के समय में मिली है 150 इस्वी के जुनागड अभिलेक से पता चलता है कि आकर अवंती जो पूरी पस्चिमी मालवा में अनुप नंदा नदी घाटी सुराश्टर कुकूर पस्चिमी राजपुताना तता अप्रांध उत्री कोंकण के पर्देशों पर उसका दिकारे था गोत में पुतर साथकन्नी को नासिक परसस्ति से इनी पर्देशों परसात वहनों का भी एधिकार सुचित होता है हताया इस पस्ठ है कि रूद्दर दाम्बन ने इन पर्देशों को गोत में पुतर के उत्रा दिखारी सास्य कुलू मावी से जीता होगा जूर्णागट अभी लेख में ये भी कहा गया है कि रूद्दर दाम्बन ने दक्षिनापत के स्वामी साथकन्नी को दो बार प्राजित किया परांतु समन्थ की निकरता के कारण उसका वद नहीं किया गया यहां जिस साथकन्नी का उलेक हुआ है उसकी पहचान वस्यस्टी पुतर पुलू मावी का विवाय रुद्दर दामन की कन्याशे हुआ था इस प्रकार ऐसा लगता है कि साथवानों ने कादर्मक सकों के साथ वेवाहिक सम्मन्द इस्थापित कर उसके द्वारा विजित अपने कुछ पर्देशों की रक्सा करने का प्रियर्थन किया था सक साथवाहन संगर्ष का अंतिम चरण साथवाहन नरेश यग्यसरी साथकनी के समय प्रारंबे हुआ उसने सकों से अपना खोया हुआ राजे प्रात करने के लिए उनके विरुद अभियान छेड़ दिया अप्रांद उत्री कोंकन से उसके सासनकाल के सोलवे वर्स का एक लेख मिला है जो इस बात का प्रमान है कि उसने अप्रांद को पुनह जीत लिया था सोपारा से मिले उसके कुछ सिक्के रुद्रदामन के चांदी के सिकों के अनुकरन पर ढलवाए गए थे तो देखेगा सोपारा जो बंदरगह था इसके बारे में भी हम पहले पढ़ चुके हैं देखेगा हम आपे उसके सिकों का विस्तार गुजरात का ठियावाड मालवा मध्य परदेश एम अंधर परदेश तक है इस परकार ऐसा लगता है कि उसने सकों को प्रास्त कर अपरान पस्चिमी भारत का कुछ भाग तता अनूब जो नर्मदा घाटी में को फिर से जीत लिया था इसके साथ इसक साथ वहन संगर्ष का अंत हुआ ऐसा परतीत होता है कि इसके बाद सक तता साथ वहन दोनों ही वन्स अपनी अंतरिक समस्यों में बूरी तरह वेस्त हो गए जिसके फर्स रूप उनकी पारिस परी सत्रूता का स्वाभाविक रूप से अन्त हुआ लगबग एक सताथ दी के आपसे संगर्ष में दोनों ही राजवन्सों की सकति समापते हो चुकी थी तो देखेगा इस वीडियो में हमने सक साथ वहन संगर्ष के बारे में महतोबुन जानकरी प्राप्त की एकजाम में ऐसे ही क्यूशन पूछे जाते हैं तो इन वीडियो को आप अच्छे से देखना और हमारे वीडियो को अंतक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद